हाई स्टूडेंट वेरी गुड मॉर्निंग आज के लेक्षर में हम और्गेनिक केमिस्ट्री के सबसे जदा इंपोर्टेंट टम की बात करने वाले हैं जिसके बिना और्गेनिक केमिस्ट्री हमें समझ में ही नहीं आएगा तो पहले टम का नाम आपको दिख रहा है इलेक्ट्रोफाइल और दूसरे टम का नाम है नुकलियोफाइल इनहीं को लेकर जो रियक्षन होते हैं और अर्गेनिक केमिस्ट्री में वो दो टाइब के होते हैं एक इलेक्ट्रोफिलिक और दूसरा नुक्लियोफिलिक इलेक्ट्रोफिलिक रियक्षन हमारे सलबस में दो टाइप के दिये होते हैं या तो इलेक्ट्रोफिलिक आडिशन होगा या तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिशूशन ऐसे ही नुकलियोफिलिक addition और नुकलियोफिलिक substitution आपको देखने को मिलता है इलेक्ट्रोफाइल और नुकलियोफाइल बहुत जंबल्ड कॉंसप्ट है कई सारे वे को जोड़ कर उनको समझना होता है तो इसके लिए हम थोड़ा पहले कुछ इन से जुड़े हुए terminology की बात कर लेते हैं उसके बाद हम इलेक्ट्रोफाइल और नुकलियोफाइल को अच्छे से समझ पाएंगे तो पहला जो term है student bond fission bond fission इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल और नुकलियोफाइल का concept यहां से भी आता है तो student हमने 11th grade में एक word पढ़ा था उस word का नाम था bond याद आया आपको bond आपने 11th grade में सुना होगा bond एक attractive force है जो 2 या 2 से जदा atoms को hold करके रखता है atoms, ions, molecules उनको hold करके रखता है एक attractive force है force तो पता है कि force एक ऐसा factor है जो push या pull करता है तो bond एक attractive force है जो 2 या 2 से जदा atoms को आपस में hold करके रखता है हमने bond जो basically पढ़ा था 11th grade में 3 type की bond पढ़ा था पहले bond का नाम था ionic bond और दूसरे bond का नाम था covalent bond covalent bond और तीसरे bond का नाम था coordinate bond हमें आज focus करना है covalent bond पर covalent bond क्या होता है ऐसा bond जो sharing of electron से बनता है दो electron की sharing से एक covalent bond बनता है student लेकिन आज हमें covalent bond बनाना नहीं है covalent bond को break करना है क्योंकि breaking of covalent bond is called bond fission तो bond fission means what breaking of covalent bond तो जो covalent bond का breaking होता है student वह basically दो type का होता है तो पहले वाले वे को कहते है homolytic और दूसरे वाले को कहते है heterolytic bond fission इसे एक और term से रिपिजन किया जाता है बोला जाता है homolysis and hydrolysis तो चलिए इसको हम अच्छे समझते हैं उसके बाद में देखते हैं कि electrofile या nucleophile से इसका link क्या है तो पहला homolytic bond fission क्या होता है ऐसा bond fission जहां equal distribution of electron हो जब cobalent bond break हो जैसे A और B ने cobalent bond बनाया है तो A cobalent bond कब बनेगा जब एक electron B का involved हो एक electron A का involved हो और इनके बीच का जो bond break हो student A अपना electron ले ले B अपना electron ले ले क्या हुआ यहाँ पे equal distribution of electron हुआ तो A ने अपना electron ले लिया B ने अपना electron ले लिया student किस bond fission को यानि इस process को हम क्या कहेंगे homolytic bond fission और homolytic bond fission में जो बनता है उसे हम कहते है free radicals अब यहाँ एक example लेते है CL bond CL आपने ऐसा कुछ तो सुना होगा CL 2 दोनों की electro negativity same है इस CL के outer muscle में जैसा CL का total electron जो होता 17 electronic configuration 287 यह balance electron है 7 electron है outer muscle में दूसरे वाले के पास 7 ही है ना तो दोनों की electro negativity same है तो जब bond break होगा तो CL अपना electron लेगा दूसरा CL अपना electron लेगा simple language में कहूँ यह CL जितने force से इसके electron को खीचेगा यह CL उतने force से इसके electron को खीचेगा तो क्या करना पड़ेगा homolydic bond fusion equal distribution of electron हुआ ऐसे यहाँ पर देखिए CS3 और CS3 के बीच में दोनों की जो electron density है यहाँ मैंने electron negativity कहा यहाँ पर electron density कहा priority table आप पढ़े होंगे तो समझ पा रहे होंगे electron density का मतलब electron negativity में हम सिर्फ उसी atoms के electron की बात करते हैं जबकि electron density में हम उसके साथ bonded जितने भी atom है उसके भी electron की बात करते हैं तो इस C के पास कितने bonded electron है student जिसे इस C के पास देखो C का खुद का और तीन hydrogen का है यहाँ भी यहाँ दोनों की electron density सेम है तो यहाँ जो bond fusion हुआ वो equal distribution वाला होगा क्योंकि दोनों का power force आप जो भी बोलना चाहो एक ज़सा है तो यहाँ क्या बना free radicals CS3 इसे हम कहते हैं methyl radical student जो radical होते हैं यह का फॉर्म हुए homolytic bond fusion से समझे में आया homolytic bond fusion से क्या मिला radicals और radicals are more reactive than ions ions से ज़्यादा react करते हैं कौन radicals याद रखना ions क्या होते हैं चलिए हम समझते हैं उसके बाद थोड़ा और बात करेंगे homolytic पर hydroletic bond fusion क्या होगा जब unequal distribution of electron अन-equal distribution जैसे A और B ने एक bond बनाया तो bond में तो A के electron, B के electron दोनों involved है लेकिन जब bond break हो तो या तो दोने electron A ले ले A ने दोने electron ले लिया देखो A negative हो गया और B positive हो जाएगा ऐसा भी तो condition हो सकता है A lose कर दे तो A positive होगा और B gain किया B negative हो जाएगा यह electron उसके हमने repinion कर दिया यहाँ पर क्या हुआ unequal distribution of electron unequal distribution of electron के वज़से जो बनता है उसे हम क्या कहते है ions दो टाइप के ion बने एक positive ion है जिसे हम ketion कहते है जो negative ion है उसे हम anion कहते है तो ketion और anion बनते है जैसे H और CL के बीच में bond है H के पास electron कितना होता है 1 CL के outer muscle में 7 which one is more electron negative CL तो CL bond के electron को अपने टूर्ड ले लेगा तो H positive हो जाएगा CL negative हो जाएगा यहाँ पर कौन सा bond fusion हुआ unequal distribution यानि हैट्टोलेटिक bond fusion हुआ और क्या हमको मिला ions मिला तो यहाँ देख लिजिए C के outer muscle में 4 OH के O से bond है न तो O के outer muscle में 6 which one is more electron negative O तो उने electron gain कर लिया यहाँ पर हम pair of electron उसका दिखा दी तो यह ions बन गए ions जादा reactive नहीं होते हैं मैंने पहले भी बता दिया reactive होते हैं लेकिन comparison अगर हम करें किस से radical से तो radical से कम reactive होते है आगे मैं carbonium और carbonium पढ़ाऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा देखिए यहाँ carbonium लिखा है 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 carbonium लिखे है तो इसके लिए हम आगे बात करेंगे separate lecture में एक टर्म और जानना ज़रूरी है लिविस आसिड क्या है और लिविस बेस क्या है तो देखिए student ऐसे species जो प्याराफ इलेक्टोन गेन करते हैं उन्हें लिविस आसिड कहते हैं जैसे एक एक एक्जामपल लेते हैं ALCl3 aluminium chloride है AL के साथ तीन chlorine को मैंने bond बना दिया AL के पास अभी total number of electron कितने हैं aluminium का atomic number 13 electronic configuration 283 यही है न तो total number of electron 3 थे तीन bond बना लिया यह तीन bond बन गया student तो अब electron कितना हो गए 6 तो octate करने के लिए क्या करेगा pair of electron को गेन करेगा और pair of electron जो भी species गेन करता है उसे हम क्या कहते हैं Lewis acid ऐसे आप BF3 भी देख सकते हैं यह भी Lewis acid Lewis acid समझ में आए electron pair gainer वाले species को हम कहते हैं Lewis acid हाँ electron pair की जब बात आजाती है pair of electron lose और गेन की तो वहाँ जो bond बनता है वो कौन सा bond होता है coordinate bond हमने 11th grade में देखा होगा coordinate bond बनता है चलिए देखते हैं Lewis base क्या होता है ऐसे species जो pair of electron को donate करते हैं Lewis base कहते हैं स्टोडेंट हम नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन के पास नंबर आफ एलेक्ट्रोण कितने हैं 7 electronic configuration 25 अब देखो nitrogen के साथ 3 hydrogen bond बना लिया तो 3 electron यहां ही नोवल्ब हो गए लेकिन टोटल कितने electron थे आउटर मोसल में 5 यहनि pair of electron अभी free हैं की नहीं है यह pair of electron को donate करेगा इसलिए यह Lewis base है ऐसे species जो pair of electron को donate करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं Lewis base Lewis की थेयरी electron pair donate और gain कर में पर ही चलती है अब हम electro file और nucleophile को समझ सकते हैं तो student चलिए देखते हैं electro file क्या होता है तो terms को split कर लीजिए electro file electro मतलब electron और file मतलब लविंग ऐसे species जो electron loving होते हैं उन्हें हम electro file कहते हैं नाम सही समझ में आ गया लेकिन student जो electron loving होंगे यहीं वो उनके पास electron की कमी होगी यहीं वो electron deficient होंगे यहीं ऐसे species जो electron deficient होते हैं वो और अलेक्ट्रोफाइल होते हैं electron deficient कौन होंगे जिनके उपर positive charge होगा यहीं जैसे methyl ion यहाँ पर CS3 positive है यह electron deficient है या नहीं है यह electrophile है और भी ऐसे species हैं जो electrophile होते हैं लेकिन उन पर कोई charge नहीं होता जैसे यहाँ पर मैं कहूँ यह kytion है तो kytion electrophile होते है ऐसा कहना गलत है जितने भी leavis acid हैं मैंने थोड़ दिर पहले इसलिए आपको leavis acid बताया leavis acid क्या है ऐसे species जो pair of electron gain करते हैं जैसे example हमने किसका लिया ALCL3 ALCL3 पर कोई charge है NO ALCL3 एक neutral species है और यह pair of electron को gain करता है यानि leavis acid है तो जितने भी leavis acid है वो भी electrophile होते हैं इसलिए यहाँ पर लिखा है कि positively charge कोई हो तो भी electrophile होगा और neutral species भी electrophile होते हैं यहाँ पर example लेते हैं जैसे BF3 हमने लिया BF3 boron total number of electron 5 electronic configuration 23 अब boron के पास 1, 2, 3 यह ते इन इलेक्टॉन होगा है F है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 दूसरे F के पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब यहाँ देखो इससे share कर लिया इसका तो 8 हो गया फ्लोरीन का 8 हो गया इसका कितना हुआ 3 था 4 गुआ न बोरॉन का 5 6 अब बोरॉन का BF3 अगर मैं बनाता हूँ इस तरह से अब बोरॉन के पास टूटल नमबर आफ एलेक्टरॉन कितने है 6 यह पेर आफ एलेक्टरॉन को गीन करेगा और पेर आफ एलेक्टरॉन गीनर क्या होता है स्टूडेंट लिविस आसीड होता है यह लिविस आसीड होता है और जितने भी Levis Acid होते हैं सबके सब क्या है Electrophile है तो यह एक Neutral Species है लेकिन Electrophile है और जिनके पास Electron की कमी हो यानि Positive Center, Electron Deficient Center वो तो Electrophile होंगे ही होंगे तो होब आपको Electrophile समझ में आ गया होगा चलिए अब हम देखते हैं Nucleophile क्या होता है Nucleophile देखो word आ गया Nucleophile और File File का मतलब हमने पहले पढ़ लिया है Nucleus Nucleus क्या है इस्टूडेंट Nucleus File मतलब Loving Nucleus Loving Species अगर हमने Bors का Postulate पढ़ा होगा Bors की थेयरी पढ़ा होगा तो Bors ने बताया था Center में सिर्फ Positive होता है उसके अंदर Proton और Neutron रहते है ऐसा Bors ने कहा था और बाहर Cell होते है उसमें Electron रहते है जबकि Bors का Concept नहीं था Nucleus को लेकर तो थेयरी दिया था गोलिस्टिंग और Rutherford में थेयरी दिया था यहा हम Electrophile और Nucleophile की बात कर रहे हैं तो Positively Charge है यानि अब एक चीज़ बताओ यह Negatively Charge है यानि यह Electron Efficient Center होंगे कौन से Center होंगे Electron Efficient यानि इनके पास Electron पहले से होगा इसलिए यहां लिखा है यह Species Electron Rich होते है इसलिए यह Nucleus Loving होते है और Student यह Levy's Base होते हैं तो याद रखो जरूरी नहीं है CL-, BR- यह Negatively Charge है यही Nucleus File होंगे ऐसा कहना गलत है चलिए हम समझते हैं तोड़ा डिटेल में तो Levy's Base थोड़ा समझना जरूरी है CL- भी एक Levy's Base है इसलिए मैंने आपको Bond Fision पढ़ाया था क्योंकि इसके पास Paraff electron है कोई भी चीज निगेटिब हो तो उसके पास Paraff electron रहता है यह Paraff electron donate करेगा इसलिए यह क्या है Levy's Base है Student CL अगर रहे है तो यह CL chlorine है और यह chloride ion है दोनों में difference है याद रखना CL Levy's Base नहीं होता है CL- यह chloride ion होता है Levy's Base जैसे मैंने example लिया था NS3 NS3 के पास Paraff electron था यह Paraff electron lose करेगा इसलिए यह Levy's Base है तो जितने भी Levy's Base है OH- BR- CL- CN- सबके पास Paraff electron है सबके पास Paraff electron है यह Paraff electron को क्या करेंगे इसलिए लूज करेंगे Levy's Base हो गए यह Negetably Chars यहनी Anionic Species और Neutral Species दोनों क्या हो सकते है Nucleophile हो सकते है यह Negative Charge कब होगा Bond Feeson से बनता है यह वालव वर्ड आपको ध्यान से रखना है यह Slide आपको ध्यान में रखना है स्टुनेंट देखो Electrophile में Levy's Acid है Levy's Base है यह Positively Charge हो सकते है Neutral हो सकते है यह Negatively Charge हो सकते है Neutral हो सकते है Positively Charge में मैंने Example आपको बताया था Methyl Ion हो सकता है Neutral में मैंने कहा था AlCl3 हो सकता है BF3 हो सकता है यहाँ Negatively Charge में क्या हो सकता है Cl- Br- ऐसे हो सकते हैं ना Neutral में क्या हो सकता है NH3 H2O H2O का तर नाम आपने सुना होगा H2O भी pair of electron donate करता है H2O भी pair of electron donate करता है H2O तो वह है Nucleophile है यह Electrophilic Addition और Electrophilic Substitution में जाएंगे यह किसमें जाएगा है Nucleophilic Addition और Nucleophilic Substitution में जाएगा यह electron deficient होते हैं यह electron rich होते हैं पहले ही मैंने आप सबको यह चीज़े बता दिया Accept pair of electron और यह क्या करता है Donate करता है इसलिए यह Levis क्या है Acid है और यह Levis क्या है Base है All Carbocatins All Carbocatins अब यह Carbocatins और N-I-N जो हैं अगले lecture में हम दिखेंगे क्या होते हैं Example यहाँ पा दिया Hydronium ion Hydronium ion आपने देखा है H-O-H यह Positive हो जाता है यह pair of electron gain करेगा इसलिए यह Levis Acid है और Electrophile है Chloride ion example दिया Cl- यह pair of electron donate करेगा Levis Base है और Levis Base होने के साथ साथ student यह Neucleophile है अब यह एक चीज और याद रखना है आपको Cl- एक Neucleophile है NH3 भी एक Neucleophile है दोनों में से कौन सा ज़्यादा Reactive होगा तो student कई सारे Terms देखने होते है Simple मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ Cl- Anyhow इसको यह अपना Negative Charge हटाने के लिए इसको Negative Charge हटाना है यह pair of electron Anyhow donate करेगा NH3 Stable है यह Stable है यह pair of electron ना दे तो भी Octate है इसको कोई Problem नहीं है तो सबसे बाइ Reactive कौन होगा Cl- अगर मैं H2O और NH3 दोनों को compare करूँ तो यहाँ पर यह जो bond का length होता है H2O में देख लो यह bond length है bond length और इनके पास जो pair of electron है H2O में दो pair है और NH3 में एक pair है इन चीज़ों पर भी Depend करता है स्टूडेंट इनकी वज़े से attraction और repulsion कम और ज़्यादा होता है इन पर भी Depend करता है तो इन बातों का भी आपको क्या करना है ध्यान रखना है वो हम जब NEET और JEE के lectures की बात करेंगे तब समझेंगे कि कैसे क्या होता है तो थैंक यू स्टूडेंट मिलते हैं ले लेक्चर में कार्बो केटान और कार्बो एन आयन के सब्स